हेलो स्टूडेंट्स, इससे पहले मैंने कॉन्टिन्यूटी इक्वेशन पढ़ा दिया था। ये नेक्स्ट टॉपिक है Euler's equation of motion. Euler's equation of motion थोड़ा सा इसमें हो सकता है कि आपको डल दिखे, मैं इसका पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा, ऑलरेडी मैंने कर दिया है, शायद आपने थोड़ा बहुत पढ़ लिया भी होगा। ये आप बुक में अगर देखना चाहें तो ये बुक में पेज नंबर 260 पर है, पेज नंबर 260 पर है, और पीडीएफ का जो नंबर है वो है 283 और 287, ठीक है। इस डेरिवेशन में दो टर्म, मैथमेटिकल दो टर्म यूज़ होंगे, एक डेल यूज़ होगा, एक डेल्टा यूज़ होगा, ठीक है, एक डी और डेल्टा। डी और डेल्टा, डी और डेल क्या है, एक डिफ्रेंशिएशन, एक पार्शियल डिफ्रेंशिएशन। जिसने पढ़ रखी है अच्छी बात है, जिसने नहीं पढ़ा तो ये दो अलग चीज़ें होती हैं, डिफ्रेंशिएशन, पार्शियल डिफ्रेंशिएशन। जब ये एक साथ यूज़ होती हैं तो दोनों का पर्पज़ अलग होता है, दोनों का तरीका अलग होता है। जैसे del, del y by d x, del x और d y by d x, ये, ये चीज़ें जब एक साथ होंगी तब जो है ये अलग-अलग होंगी। इन केस मान लीजिए किसी तरह से इस टर्म को एलिमिनेट कर दिया गया तो ये डेल लिखो या डी लिखो, बात बराबर है। कब? जब ये टर्म एलिमिनेट हो जाएगा, डी वाला टर्म एलिमिनेट हो जाएगा तब। एक साथ होंगे तो दोनों अलग चीज़ें होंगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। अब सपोज करते हैं कोई एक ये स्ट्रीमलाइन फ्लो है, कोई स्ट्रीमलाइन फ्लो हो रहा है ऐसे, स्ट्रीमलाइन फ्लो हो रहा है ऐसे इस डायरेक्शन में, ना ये एक्स डायरेक्शन में है ना ये वाई डायरेक्शन में है, ये एक्स वाई से अलग कोई एस डायरेक्शन है, रैंडम, रैंडम डायरेक्शन कोई एस मान लिया है इस डायरेक्शन में। और एक ये फ्लूइड एलिमेंट है। फ्लूइड एलिमेंट मतलब जैसे मैंने बताया था, मैंने बताया था ना, रिंग, अगर रिंग हो कोई, अगर वो कोई रिंग है तो एलिमेंट्री रिंग अगर होगी तो इसकी मोटाई जो मानेंगे, एलिमेंट्री रिंग की मोटाई बाल के बराबर, उससे भी पतली हो सके, तो जितनी पतली हो सकती है, जितनी छोटी हो सकती है उतना मानते हैं इसको। तो वैसे ही जितना छोटा हम इसको मान सकें, ये जो सिलेंड्रिकल शेप का है, ये, ये सिलेंड्रिकल शेप का है, जितना छोटा मान सकते हैं उतना छोटा मानते हैं इसको, ठीक है। अब जो है इसमें ये जूम कर रहे हैं कि एक एंड पे प्रेशर लग रहा है पी, एक एंड पे प्रेशर पी लग रहा है, ठीक है। दूसरे एंड पे क्या होगा, प्रेशर कुछ चेंज होगा। क्यों? क्योंकि इस लेंथ में, इस लेंथ, ये लेंथ कितनी है, this length is D S, इस लेंथ में कुछ चेंजेस आएंगे विद रिस्पेक्ट टू किसके, डी एस के, with respect to S, this distance S, इसके रिस्पेक्ट में कुछ चेंजेस आएंगे। तो यहाँ कुछ पी और डेल पी भी आएगा, ठीक है। तो इसको अभी आगे देखते हैं। तो ये चीज़ याद रखेंगे, ये यहाँ पे प्रेशर प्रेशर पी लग रहा है और यहाँ पे पी प्लस कुछ वैल्यू और होगी, थोड़ा सा चेंज आएगा इसमें। हो सकता है वो वैल्यू पॉजिटिव हो, निगेटिव, पर हम पॉजिटिव मान के चल रहे हैं। यहाँ प्रेशर जो लग रहा है वो वो जो है पॉजिटिव होगा। अब इसमें देखेंगे आप, इसमें एक इस तरफ में प्रेशर इधर लगा हुआ है, ये इधर लगा हुआ है। अब आप सोचेंगे जब फ्लो इस डायरेक्शन में हो रहा है तो प्रेशर दोनों साइड में एक ही डायरेक्शन में होना चाहिए, यहाँ भी यहाँ भी। पर आपको पता होना चाहिए प्रेशर हर डायरेक्शन में लगता है। सपोज करिए कोई गुब्बारा है, गुब्बारे के अंदर हवा भरी हुई है, हवा भरी हुई है तो गुब्बारे प्रेशर अंदर से प्रेशर लगाता है, वो अंदर से प्रेशर लगाता है, तो प्रेशर हर डायरेक्शन में लगता है, ठीक है। अब सपोज करिए कोई पाइप है, कोई पाइप है, पाइप में आप कोई सेक्शन ले रहे हैं, इस सेक्शन पे जो प्रेशर लगेगा वो इस सेक्शन पे प्रेशर अगर यहाँ तक देखेंगे, मान लो दूसरा सेक्शन यहाँ है, दूसरा सेक्शन यहाँ है, और प्रेशर ये यहाँ पे लगेगा। कैसे? कैसे कि अगर दूसरी तरफ का देखेंगे तो प्रेशर ये यहाँ पे इधर भी लग रहा होगा और ये यहाँ भी लग रहा होगा। तो सपोज आपका जो सेक्शन है, मान लीजिए सेक्शन आपको ये वाला सेक्शन पूरा चूज़ करना है, इतना सेक्शन, इतना सेक्शन चूज़ करना है, तो बाकी अब बाहर का मिटाते हैं, ये ऐसे ऐसे, इसलिए जब भी आपको प्रेशर लगा हुआ मिलता है वो ऐसे मिलता है, यहाँ, यहाँ से, यहाँ से इस तरफ में और यहाँ से इस तरफ में। इसीलिए ये जो एलिमेंट है, इसलिए जो एलिमेंट है इसका यहाँ प्रेशर इस तरफ में है, यहाँ प्रेशर इस तरफ में है, ठीक है। इससे पहले मैं एक चीज़ पढ़ाना भूल गया, अभी मैं इसको बाद में पढ़ा दूंगा। Euler equation of motion, Euler जब यूज़ करते हैं तो इसमें सिर्फ दो टाइप के फोर्स यूज़ करते हैं, प्रेशर फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स। ये दो टाइप के फोर्सेज यूज़ करते हैं। वो बुक का पोर्शन है, मैं अभी फिर से आपको उसको पढ़ा दूंगा, बुक में था वो पोर्शन, इसलिए जो मिस हो रहा है, ठीक है। ये दो चीज़ें हो गई। तो देखो इसमें मैंने इसे लिख रखा है यूलर, यूलर जब यूलर की बात करेंगे, Euler's equation या किसी भी इक्वेशन की, तो उसमें दो होते हैं, ग्रेविटी और प्रेशर, दो टाइप के फोर्सेज यूज होते हैं। अदरवाइज फोर्स जो होता है वो टेंशन, विस्कोसिटी का फोर्स भी होगा इसमें, इसमें जो है सरफेस टेंशन का भी फोर्स भी होगा, इसमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी होगा, बहुत से टाइप के फोर्सेज आते हैं। तो उन सबको फोर्सेज को छोड़ करके जब सिर्फ ग्रेविटेशनल, ग्रेविटी और प्रेशर की बात करें उन सब, इन दो फोर्सेस का, तभी जो है वो यूलर इक्वेशन बनती है। तो यूलर इक्वेशन में ये आपको समझ में आ गया होगा, दो फोर्सेज लगेंगे, एक इस डायरेक्शन में, एक इस डायरेक्शन में।
दोनों टाइप के फोर्सेज लगेंगे, ठीक है। अब प्रेशर इक्वल टू क्या होता है? प्रेशर इक्वल टू होता है force upon area. Force equal to होगा प्रेशर इनटू एरिया। तो इस प्रेशर को अगर प्रेशर फोर्स बनाना हो, P को F बनाना हो अगर, तो इसमें आपको A से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और A क्या है? वो A है D A, cross sectional area D A, element का cross section, element cross sectional area, element का क्रॉस सेक्शनल एरिया यहाँ मैं लिख रखा है, ये आप देख सकते हैं, D A is the cross sectional area of element. तो इस तरह से एरिया जो होगा, एरिया जो क्या बन गया, प्रेशर फोर्स एट ए होगा P into D A. Pressure force at A, A मतलब this one, ये पोर्शन, ये, ये एंड जो है वो प्रेशर फोर्स एट ए है। Pressure force at B, B मतलब दूसरे साइड में मैंने कहा था थोड़ा चेंज होगा, उसमें प्रेशर में कुछ चेंज आएगा। वो चेंज होगा क्या, ध्यान से सुनिएगा इस चीज़ को। Pressure force P plus change in pressure, change in pressure क्या होगा, क्योंकि प्रेशर क्या होगा मैंने बताया वो हर डायरेक्शन में लगता है, प्रेशर फोर्स हर डायरेक्शन में लगता है, तो वो वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, इंक्लाइंड हर डायरेक्शन में लगेगा प्रेशर फोर्स। तो उस इंक्लाइंड वाले फेस में जिस डायरेक्शन हम बात कर रहे हैं, तो ये डेल पी क्या है, वो चेंज है। This del is the change, del P is the change. तो del P upon del S into D S, कैसे? ये है change in pressure with respect to S, यानी with respect to S direction. अब कहाँ तक ये चेंज होगा, हम जो कैलकुलेशन कर रहे हैं वो कर रहे हैं up to the length D S. Change in pressure, change in pressure up to the length D S और up to the length delta S into D S, ठीक है। Change in pressure up to length delta S into D S, ठीक है। तो जैसे ही उसमें किया था, कॉन्टिन्यूटी इक्वेशन में किया था, ठीक है, change in velocity with respect to S up to length D S, वैसे ही यहाँ पे तो ये हो गया फोर्स एट, ये हो गया प्रेशर, और प्रेशर इनटू एरिया किया तो बन जाएगा प्रेशर फोर्स। तो होप कि ये दोनों चीज़ें आपको समझ में आ चुकी होंगी, change in pressure, sorry pressure at A और प्रेशर एट बी, ये दो चीज़ें हो गई। अब इसमें एक चीज़ और है, ग्रेविटेशनल फोर्स। ग्रेविटेशनल फोर्स होता क्या है, फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी होता क्या है, फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी क्या है, force due to gravity is weight. Weight क्या होता है, मास इनटू ग्रेविटी। मास क्या होगा, density into volume into gravity, ठीक है। वॉल्यूम क्या होगा, cross sectional area into length. ध्यान से, वेट क्या होगा, फिर से वेट होगा मास इंटू ग्रेविटी। अब मास क्या होगा, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, ग्रेविटी पहले से था, ठीक है। अब यहाँ पे डेंसिटी और ग्रेविटी पहले से है, आएगा क्या, mass volume equal to area, cross sectional area into length. Cross sectional area मतलब मान लीजिए कोई ये पाइप है इस तरह से, तो इधर से जो इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया होगा ऐसा, क्रॉस सेक्शनल एरिया ये, ये पूरा क्रॉस सेक्शनल एरिया इनटू इसकी लेंथ पूरी, यहाँ से यहाँ तक पूरी लेंथ इसकी, cross, cross section area into length, length है डी एस, ठीक है। तो ये क्या बन गया, rho G D A D S, ठीक है। ये बन गया वेट, ये पूरा बन गया वेट। मगर वेट ध्यान देंगे तो वेट हमेशा किसी भी चीज़ का, अगर ये मान ली ये, ये ग्राउंड है तो वेट हमेशा ग्राउंड की तरफ लगता है, वर्टिकली डाउनवर्ड। हमेशा याद रखें, अप्लाइड मैकेनिक्स में ही पढ़ेंगे इस चीज़ को आप, वेट हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड लगता है। मगर ये हमारा जो एस डायरेक्शन है, ये एस डायरेक्शन वर्टिकली डाउनवर्ड तो है नहीं, ये किसी रैंडम एस डायरेक्शन है, ना वर्टिकल है ना हॉरिजॉन्टल है, कोई रैंडम डायरेक्शन है। तो वर्टिकली डाउनवर्ड है तो इसका हमें कैलकुलेशन करनी है इस डायरेक्शन में, इस वाले डायरेक्शन में, अपोजिट या इसके डायरेक्शन में, दोनों डायरेक्शन कोई सी हो सकती है मगर होनी यही चाहिए, प्लस या माइनस कुछ भी हो सकती है। तो इसके दो कंपोनेंट बन जाएंगे, ये वर्टिकल डाउनवर्ड है, वर्टिकल डाउनवर्ड है, तो एक कंपोनेंट अलोंग the flow, एक कंपोनेंट उसके परपेंडिकुलर। ये जो थीटा है, जो आपको पता होगा, जिसे थीटा लगा होता है वो कॉस थीटा बन जाता है, और जिसे थीटा नहीं लगा होता वो साइन थीटा बन जाता है। और कॉस थीटा क्या होगा, डब्लू कॉस थीटा, ठीक है। डब्लू यानी कि rho G D A D S cos theta, ठीक है। तो ये जो है पूरा weight, weight in the direction of S, ये किसके साथ क्या आ जाएगा पूरा, rho G D A D S cos theta. ये चीज़ मैंने यहाँ पे समझा रखी है, इस चीज़ को जो मैंने अभी समझाया, इसको यहाँ पे समझा रखा है मैंने। एक साइन बन जाएगा, एक कॉस बन जाएगा, ये वाला साइन है, याद रखना ये साइन है, ठीक है। वीडियो नहीं तो आप बैक करके वीडियो फिर से देख सकते हो, ये साइन है। डब्लू वर्टिकल हमेशा वर्टिकल डाउनवर्ड लगता है, डब्लू हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड लगता है टूवर्ड्स the earth, हमेशा हर एक सरफेस पे, क्योंकि अर्थ ही खींचती है ना ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। अब क्या है, resultant force in the direction of S, S के डायरेक्शन में रिजल्टेंट फोर्स क्या होना चाहिए, देखो अब देखते हैं रिजल्टेंट फोर्स क्या होना चाहिए। एक को हम मान लेते हैं पॉजिटिव, उसके अपोजिट निगेटिव, तो इसको हम मान रहे हैं पॉजिटिव, ये वाला। देखो एक हो गया P into D A positive, S क्या होगा, इसको हम नेगेटिव को ग्रीन कर देते हैं। ये यहाँ से जो फोर्स आ रहा है ये इधर को नेगेटिव, तो वो नेगेटिव हो गया, ठीक है। फोर्स वर्टिकल डाउनवर्ड है, फोर्स वर्टिकल डाउनवर्ड है, डाउनवर्ड का दो कंपोनेंट जो बन रहे हैं, एक in the direction of flow, एक उसका परपेंडिकुलर जो दूसरी डायरेक्शन में जाएगा, तो ये वाला भी force in the direction opposite to the direction of flow हो गया, ये वाला, ये जो यहाँ से यहाँ चला गया, ये वाला फोर्स, यानी कि एक ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, ये माइनस हो गया, तो कौन कौन सा, P into D A plus हो गया, ये जो अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स था वो माइनस हो गया और ग्रेविटेशनल फोर्स माइनस हो गया, ठीक है। एक प्लस, एक जो प्लस मैंने रेड कलर से दिखाया था, एक ये वाला प्लस था, अपोजिट ये भी अपोजिट था, ये भी अपोजिट था, ठीक है। फोर्स क्यों? क्योंकि ये इस तरह से इसका जो कंपोनेंट बन रहे हैं ये अपोजिट टू द एस है, ठीक है। माइनस कर दिया, अब इसको सॉल्व कर लेंगे, ये P into D as it is आ गया, अब इसको अंडर मल्टीप्लाई करेंगे, ये डी ए के साथ पी मल्टीप्लाई होगा तो minus P into D A आ गया, ठीक है। अब D A D P upon D S, D A D S, ठीक है, और रो जी कॉस थीटा वैसे ही वैसे आ गया। ये आप शॉर्ट करके भी बुक में सॉल्व किया गया है, इसलिए मैंने इसको अपने खुद से सॉल्व करके आपको प्रोवाइड किया है। अब तो ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गए, बचे क्या, ये पूरा टर्म यहाँ पहुँच गया, ठीक है। Rho g D A D S, इतना term rho g D A D S ये तो एज इट इज़ आ गया। अब कॉस थीटा की जगह ये क्या आ गया, आप कंफ्यूज होंगे, D Z upon D S. अब यहाँ चलते हैं, यहाँ चलते हैं डायग्राम में फिर से। डायग्राम में एक डेटम लाइन मान लेते हैं, एक लाइन मान लेते हैं यहाँ से ऐसे, ये इसके सेंटर से यहाँ तक, तो इसके सेंटर से ये सेंटर एक लाइन हो गई, तो इसका सेंटर ऐसे मान लेते हैं, ठीक है। थोड़ा ऊपर तक लाइन चली गई है, ये यहाँ नहीं होना चाहिए था, यहाँ नहीं होना चाहिए था, ये यहाँ तक। तो इन, इन दोनों के बीच में एक डिस्टेंस आ रहा है, इन दोनों के बीच में ये जो मैंने लास्ट में ब्लू कलर से दिखा ये डिस्टेंस आ रहा है, यही है डी जेड, ठीक है। एक से दूसरे का एक्चुअल में डी जेड क्या होता है, जेड कैसे निकालेंगे, मैं देखो वन टू भी लिख रखा है। क्या होगा, कोई एक मान लेंगे, ये कोई पाइप मान लो, सपोज क्या पाइप है, पाइप किसी एक हाइट से, अ, किसी एक ज़मीन से मान लो, ये डेटम बोलते हैं, ज़मीन से डेटम से, डेटम से किसी एक हाइट पे है, तो ये जो हाइट है इसके सेंटर तक की, इसको बोलेंगे एक सेक्शन वन माना है तो जेड वन, इसके हाइट जो होगी वो जेड टू। अब देखेंगे अगर आप ध्यान से तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो आ रहा है, यही तो डी जेड है, यही डी जेड है ये, यानी Z two minus Z two minus Z one. मैंने डायरेक्टली इसको एक को ज़ीरो मान लिया है, इससे डायरेक्टली निकाल सकते हो तब भी ये डी जेड आ रहा है, तो कंफ्यूज नहीं होंगे। Difference in datum height, datum बोलते हैं इसको, इस चीज़ को बोलते हैं जो एक reference line, common reference line लिया है, इसको डेटम बोलते हैं। आप चाहे तो इसको यहाँ से यहाँ अलग अलग करके सॉल्व करो, या एक को ज़ीरो करके डायरेक्टली लिख दिया डी जेड, इसको यहाँ डी जेड लिख दिया, तो यानी कि ये जो इसका, इसकी जो हाइट हो गई यहाँ से यहाँ तक में, ये जो डेटम से यहाँ तक की हाइट हो गई, ये हो गई डी जेड, ये हो गई यहाँ से यहाँ तक की डी जेड सेंटर तक की, और इसकी जो ये लेंथ हो गई ये हो गई डी एस, और ये लेंथ इसको हमने कोई भी लेंथ मान लिया। अब क्या बन जाएगा, ये एंगल थीटा है, ठीक है। कॉस थीटा लगाओगे तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, यानी डी जेड और डी एस साइड है ये, देख लीजिए यहाँ पे ये और ये, ठीक है। तो जो ट्रायंगल बन रहा है इस तरह से, तो परपेंडिकुलर 90 डिग्री हो जाएगा यहाँ पे, तो perpendicular D Z upon hypotenuse D S, तो वही किया गया है कॉस थीटा की जगह, कॉस थीटा इक्वल टू नहीं सॉरी बेस अपॉन हाइपोटेनियस, क्योंकि जो जेड होगा वो इस तरह से ऊपर की तरफ है ना, थीटा ऊपर की तरफ है, सॉरी बेस अपॉन हाइपोटेनियस, ये थीटा ऊपर लिया गया है, जो ये ट्रायंगल बन रहा है ये थीटा यहाँ लिया गया है, तो base upon, base upon hypotenuse, वो साइन थीटा होता है, perpendicular part base upon hypotenuse, तो बेस ये हो गया, बेस ये हो जाएगा, एक बेस हो गया और एक हाइपोटेनियस, तो कॉस थीटा जाएगा D Z upon D S रख दिया गया। ये तो हो गया इक्विलिब्रियम कंडीशन में जो होगा। अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं, क्योंकि फोर्स जो निकाला है हमने इक्विलिब्रियम में, फोर्स जो निकाला है, ये जो निकाला है इक्विलिब्रियम में फोर्स, ये निकाल लिया प्रेशर और ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। पर फोर्स एक चीज़ आपने और पढ़ रखा है, force equal to mass into acceleration भी तो होता है, ठीक है, मास इंटू एक्सेलरेशन भी होता है। ये चीज़ बुक में ए को ए एस लिखा गया है, acceleration in direction of S. तो पूरा ये बुक से नहीं देखेंगे आप, बुक में बस पेज नंबर मैंने बता दिया है कि वहाँ तक सिलेबस पहुँच चुका है, अदरवाइज इसको सिलेबस, इसको डेरिवेशन यहीं से देखेंगे। ये हो गया आपका force into acceleration, sorry force equal to mass into acceleration, ठीक है, न्यूटन सेकंड लॉ। अब पर मास इक्वल टू आपको पता है डेंसिटी इंटू वॉल्यूम था, ये mass density into volume, density into volume, volume क्या था, वॉल्यूम था Cross section area into length of element, तो वही चीज़ कर दिया गया। तो मास इक्वल टू पूरा पूरा ये टर्म आ गया, rho D A D S into acceleration, ठीक है। अब क्या होगा, ये जो रिजल्टेंट फोर्स है, ये रिजल्टेंट फोर्स इसी फोर्स के इक्वल तो होगा, mass into acceleration total force एक डायरेक्ट डायरेक्टली दिखा दिया गया। और रिजल्टेंट फोर्स क्या होगा, force due to acceleration, resultant force, तो resultant force in equilibrium condition, अलग से कोई फोर्स नहीं लग रहा है, अलग से कुछ और नहीं आ रहा है, तो इस कंडीशन में ये रिजल्टेंट फोर्स जो है फोर्स ड्यू टू एक्सेलरेशन होगा। तो resultant force due to acceleration equal कर दिए, रिजल्टेंट फोर्स जो आया था इसको हमने एक्सेलरेशन वाले फोर्स से इक्वल कर दिया, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ करेंगे थोड़ा सा सोल्यूशन, थोड़ा सा सोल्यूशन ये करेंगे, जो एक्सेलरेशन होगा, एक्सेलरेशन होगा, इसे पार्शियल डिफरेंशिएशन वाला पोर्शन अब यहाँ घुस जाएगा आके। एक्सेलरेशन जो होगा, एक्सेलरेशन जो होगा वो होगा change in velocity with respect to time, change in velocity with respect to time, ये चीज़ आपको मालूम है, वेलोसिटी अपॉन टाइम होता है एक्सेलरेशन। तो एक्चुअल मैथमेटिकल में क्या होता है, change in velocity with respect to time. अब इस चीज़ को हमने पार्शियल डिफरेंशिएशन में क्या किया, इसको इस तरह से लिख दिया d v upon d s, और ऊपर भी डी एस नीचे मल्टीप्लाई भी डिवाइड भी, यहाँ देखेंगे डिवाइड भी किया गया है मल्टीप्लाई भी किया गया है, ठीक है, डिवाइड भी है मल्टीप्लाई भी है। अब अदरवाइज ये पूरा जो है ये पूरा टाइम टर्म बन रहा था भाई d v upon d s, ठीक है, ये del v upon del s और इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिए, ठीक है। तो डिस्टेंस यानी लेंथ, लेंथ यानी डिस्टेंस अपॉन टाइम, आपको पता है कि वेलोसिटी होता है, तो वेलोसिटी और partial differentiation of v with respect to s, ये चीज़ उठा करके यहाँ पे रख दिए, ठीक है। तो अभी क्या है, डेल और डी ये कैंसिल नहीं हो सकते, डेल और डी कैंसिल नहीं होंगे। जब, जब सिर्फ डेल डेल बचे या डी डी बचे एक ही टर्म के साथ में, जैसे यहाँ पे सिर्फ डेल, जैसे ये del P upon del S आ रहा है, यहाँ पे सिर्फ डेल डेल बच जाए या डी डी बच जाए, तो उसको डेल डी दोनों बराबर हो जाएंगे। पर अगर दोनों चीज़ें एक साथ मौजूद हैं तो दोनों चीज़ें अलग कैलकुलेट होती हैं, अलग मानी जाती हैं। अब क्या करेंगे, इसमें रखने के बाद dividing both side by rho D A D S, rho D A D S divide कर दिया, रो डी ए डी एस से डिवाइड कर दिया, तो ये यहाँ पे del P upon del S था, इसमें डी ए डी एस था, तो D A D S cancel out हो गया, ठीक है। इसमें रो डी ए डी एस सारा कैंसिल आउट हो गया, पूरा कैंसिल, रो से रो कैंसिल होगा, डी ए डी एस से D A D S cancel हो गया, इसमें रो डी ए डी एस से पूरा का पूरा कैंसिल आउट ही हो गया। तो अब जो बचेगा यहाँ पे, जो बचेगा वो यहाँ पे रो डी एस बच गया, यहाँ पे सिर्फ डी एस बच गया, जी बचेगा और डी एस बचेगा, हाँ जी बचा हुआ है और D Z upon D S बचा हुआ है, ये, ये पूरा कैंसिल हो गया था और ये वी यहाँ पे भी सब पूरा कैंसिल हो गया था। तो अब इस चीज़ को क्या करेंगे हम, एक तरफ करके माइनस है इधर पूरा, ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, इस माइनस को दूसरी तरफ ले जाएंगे तो सारा ये प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस हो गया, ये भी प्लस हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे इसमें, इसमें आप जो है डी एस कॉमन लेकर के दूसरी तरफ मल्टीप्लाई कर दीजिए, या फिर ये कहिए डी एस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, या डी एस अपॉन में जो डी एस है उसको कॉमन लेकर के जीरो के साथ मल्टीप्लाई कर दो तब भी जीरो हो जाएगा, या डी एस से मल्टीप्लाई कर दो यानी ऊपर भी D S D S D S जो भी कहना हो कह सकते हो, लिखना हो जो लिख सकते हो, ये डी एस सब डी एस से कैंसिल हो जाएंगे, सब में डी एस डी एस, इधर भी डी एस जीरो के साथ मल्टीप्लाई होगा, वो जीरो के साथ मल्टीप्लाई होकर ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। इधर, इधर जो जीरो के साथ मल्टीप्लाई होगा यहाँ पे वो डी एस मल्टीप्लाई होने के बाद डी एस जीरो के साथ मल्टीप्लाई होगा तो उसका कोई मतलब नहीं है, जीरो का जीरो रह जाएगा। तो ये क्या बन जाएगा, ये टर्म बन जाएगा del P upon del P upon rho G D Z V D V. ये इक्वेशन जो यूज़ होगी बेसिकली यूज़ होगी ये बर्नौली इक्वेशन, बर्नौली इक्वेशन आपने पढ़ा होगा, बर्नौली इक्वेशन निकालने के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज इस इक्वेशन का कोई ऐसा, ऐसा यूज़ कहीं नहीं होता है। ये बर्नौली इक्वेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, Euler's equation of motion, इसी से बर्नौली इक्वेशन इंटीग्रेट करके हम निकाल लेते हैं, ठीक है, इसी से निकाल लेते हैं। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा, कोई इशू होगा तो आप मुझे बता देंगे। अगला टॉपिक जो मैं स्टार्ट करूंगा वो बर्नौली इक्वेशन करूंगा, उसके बाद जो छूटा हुआ टॉपिक है टाइप्स ऑफ फोर्सेस कि कौन-कौन से फोर्स किसी फ्लूइड पे लगते हैं और कब यूलर बोलेंगे, कब कोई और सब जो है टाइप का वो जो है इक्वेशन बनाएंगे वो तब, ठीक है। मैं वीडियो ब्रेक करके तुरंत इसको भी मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ।